नमस्कार, आज की कक्षा में हम कुरुक्षेत्र अप्रैल के एडिशन को देखेंगे 2018 के, जिसमें हम मुख्यतः ये देखेंगे कृषि और उससे जुड़ी हुई जो एक्टिविटीज़ हैं उनके बारे में समझने की कोशिश करेंगे। अगले इशू में हम टेक्नोलॉजी फॉर रूरल डेवलपमेंट की बात करेंगे या क्या-क्या प्रौद्योगिकी हम काम में ले सकते हैं ग्रामीण विकास के लिए। अब अगर हम भारत में एग्रीकल्चर की बात करें तो हम एक तरफ बोलते हैं कि हम 2022 तक जो किसान है उसकी आय दुगनी करना चाहते हैं, तो वो दुगनी कैसे होगी? वो सिर्फ कृषि से नहीं हो सकती, हमें कृषि के साथ उसकी अलाइड एक्टिविटीज़ पे भी फोकस करना पड़ेगा। जैसे हमने योजना में डिस्कस किया था, एक कुसुम करके स्कीम आई है जिसमें सोलर पावर इस्टेब्लिश होंगे, तो सोलर पावर इस्टेब्लिश होने की वजह से किसान अपने जनरेटर की ऊर्जा खुद जनरेट कर सकता है और जो बची हुई सरप्लस एनर्जी है वो डिस्कॉम को बेच सकता है। इसी तरीके से बहुत सारी अलाइड एक्टिविटीज़ हैं जिसमें किसान जुड़ सकते हैं, जैसे मिल्क प्रोडक्शन हुआ, एनिमल हस्बेंड्री हुआ, पोल्ट्री हुआ, सेरीकल्चर, सिल्क का कल्चर हुआ, हनी बी प्रोडक्शन, शहद का प्रोडक्शन, शहद का प्रोडक्शन हुआ। तो ये सारी अलाइड एक्टिविटीज़ हैं। अगर मिल्क प्रोडक्शन या दुग्ध उत्पाद में भारत को देखें तो विश्व में पहला स्थान है और लगभग विश्व का 19% जो उत्पादन है वो भारत से होता है। इसी के चलते सरकार ने एक डेयरी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना की है और फिशरी या मत्स्य पालन के लिए नेशनल फिशरीज डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना की है। नेशनल फिशरीज एक्शन प्लान आया है 2020 तक, जिसमें 5 साल का टारगेट दिया है किस तरीके से मत्स्य उत्पादन को बढ़ाया जा सकता है। फिर हाल ही के बजट में दो इंपॉर्टेंट स्कीम्स आई हैं, ऑपरेशन ग्रीन्स जिसमें टॉप की बात की गई है, टमाटो, अनियन और पोटैटो, मतलब टमाटर, प्याज और आलू की खेती में किस तरीके से प्राइस का रेगुलर फ्लक्चुएशन होता है उसको रोकने के लिए और किसान को एक स्टेबल प्राइस मिल सके उसकी तरफ फोकस करने की बात की गई है। इसी तरीके से गोबरधन स्कीम आई है जिसमें ये बोला गया है कि जो भी काउडंग है या <clears throat> कंपोस्ट है उसको किस तरीके से बायो एनर्जी या बायोगैस की तरह, बायो सीएनजी की तरह काम में लिया जा सकता है। तो अगर हम हमारे एग्रीकल्चर या कृषि के सेक्शन के उत्थान की बात करें तो 1950 से अभी तक अगर हम देखेंगे तो सीरियल्स के उत्पादन में लगभग 6 गुना इंक्रीज़ हुआ है और जबकि दालों के उत्पाद में लगभग 3 गुना इंक्रीज़ पाया गया है, जो कि डेफिनेटली सिग्निफिकेंट है। विश्व में भारत दूसरा सबसे बड़ा फ्रूट्स और वेजिटेबल्स का प्रोडक्शन प्रोड्यूसिंग नेशन है। कुछ फसलों में पहला है जैसे आम, केला, सपोटा, अनार और मटर और आपकी भिंडी, इन सब के प्रोडक्शन में भारत का पहला स्थान है। अब भारत जो है विश्व के 15 लीडिंग एक्सपोर्टर्स में से है एग्रीकल्चर के लिए। बहुत सारी स्कीम्स कृषि से रिलेटेड आई हैं। सॉइल हेल्थ कार्ड पे पिछले साल ही क्वेश्चन आया था, जिसमें ये एनालिसिस किया जाता है कि हर जगह की मिट्टी कैसी है और उसके अनुरूप किस तरीके से डेवलपमेंट होना चाहिए। फिर आपका प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना आई, जिसमें हर खेत को पानी मिलने की बात की गई और कम से कम पानी में ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन फसल हो सके और सिंचाई की सुविधाएँ उपलब्ध हो सके, उसकी बात की गई। गोबरधन और इस स्कीम्स के अंडर में हम कंपोस्ट को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। ऐसा माना जाता है कि काऊ डंग में जो सबसे ज़्यादा प्रपोर्शन होता है वो मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड का होता है। तो अगर वो एटमॉस्फेयर में जाता है तो वो दोनों ही ग्रीन हाउस गैस की तरह एक्ट करते हैं। तो उसको अगर कंपोस्ट की को काम में लेके हम बायो फर्टिलाइज़र या बायो पेस्टिसाइड्स बना दें, बायो स्लरी बना दें, तो उस प्रॉब्लम से भी हमें निजात मिल सकता है। इसी तरीके से अगली स्कीम है परंपरागत कृषि विकास योजना, जिसमें हम ऑर्गेनिक फार्मिंग पे बल देते हैं। ये आपके एग्रीकल्चर ऑप्शनल के लिए और ज्योग्राफी ऑप्शनल के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। 2015 में ये लॉन्च हुई थी। इसमें कम से कम 50 किसानों का एक ग्रुप बनाया जाएगा और लगभग 50 एकड़ तक की ज़मीन को ध्यान में रखा जाएगा और हर एकड़ पे लगभग बीस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट सरकार देगी टोटल स्कीम में। तो उसको बढ़ावा देने के लिए, ऑर्गेनिक फार्मिंग को बढ़ावा देने के लिए स्कीम आई है। इसी तरीके से फसल बीमा योजना आई है, उसमें ये बताया गया है कि किस तरीके से अब क्रॉप इंश्योरेंस प्रोवाइड की जाएगी। ऑपरेशन ग्रीन्स की हमने बात की, किसानों के आय को डबल करने की बात की। इसी तरीके से ई नाम पोर्टल आया है, जिसको हमने इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चरल मार्केट कहा है, जिसमें भारत भर की सभी कृषि मंडियों पर समान दर में सामान बेचा जा सकता है और एक कॉमन मार्केट आ सकता है, बिचौलियों का काम खत्म हो सकता है। फिर आपका एग्री मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर फंड आया है, जिसकी लागत लगभग 2000 करोड़ मानी गई है और इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि जो ग्रामीण हाट हैं उनको अपग्रेड करके ग्रामीण एग्रीकल्चरल मार्केट में कन्वर्ट करना। जो कृषि से जुड़ी हुई एक्टिविटीज़ हैं उसमें भी ग्रोथ की बहुत सारी संभावनाएं हैं। जैसे हम बोलते हैं कृषि में हम ग्रोथ को बढ़ाएंगे, हम किसानों की आय को बढ़ाएंगे और फूड सिक्योरिटी को बढ़ाएंगे। हॉर्टिकल्चर जो है वो एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, किस तरीके से हम फलों में इजाफा कर सकते हैं, तो वो हमने ऑलरेडी बात की। एनिमल हस्बेंड्री में हम कहते हैं कि भारत लाइव स्टॉक रिच नेशन है, लगभग 300 मिलियन कैटल पॉपुलेशन हमारे पास है, उसमें से 70% ग्रामीण इलाकों में रहती है और लगभग 5 से 15 किलो प्रति व्यक्ति या प्रति काऊ जो है आपका काउडंग प्रोड्यूस होता है, जो कि सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट कर सकता है उस सेक्शन में। लगभग 11 मिलियन लोगों को रेगुलर एम्प्लॉयमेंट और 9 मिलियन लोगों को सब्सिडरी एम्प्लॉयमेंट देती है और जो छोटे हाउस होल्ड्स हैं उनकी आय का 16 प्रतिशत हिस्सा बनती है। इसी तरीके से मछली पालन अगर देखा जाए तो पिछले 60 वर्षों में 11 प्रतिशत तक का प्रोडक्शन बढ़ा है मछली पालन में। और ये कुछ इंपॉर्टेंट स्पीशीज़ हैं जिनकी रीजनल डिमांड बढ़ी है। वन क्षेत्र अगर देखा जाए तो एट प्रेजेंट भारत में 24.5 प्रतिशत के आसपास वन क्षेत्र है, जो हम बोलते हैं कि बढ़ के एक तिहाई हो जाना चाहिए या तैंतीस प्रतिशत हो जाना चाहिए। भारत का फॉरेस्ट एरिया टॉप टेन कंट्रीज़ में आता है, उन टॉप टेन कंट्रीज़ की लिस्ट यहाँ पर है और ये दस कंट्रीज़ का अगर टोटल फॉरेस्ट एरिया या वन क्षेत्र मिला लिया जाए तो विश्व भर का सिक्सटी सेवन परसेंट फॉरेस्ट एरिया ये दस कंट्रीज़ मिलके बनाती हैं। तो इस एरिया को बढ़ाने की हम बात करते हैं। दूसरी तरफ इस सब के बावजूद भी हम बहुत सारा जो है हार्डवुड इंपोर्ट करते हैं, दूसरे देशों से लेते हैं और भारत जो है वो तीसरा सबसे बड़ा हार्डवुड इंपोर्टर है, तो उसको हमें ध्यान में रखना होगा। तो फर्नीचर मार्केट में अगर हम इंपोर्ट इंपोर्ट की बात करें तो मुख्यतः Italy, Germany, Singapore, Sri Lanka, Hong Kong और ताइवान इंपोर्ट एरियाज़ हैं और सबसे ज़्यादा इंपोर्ट फर्नीचर जो हम करते हैं वो होता है चाइना और मलेशिया से। अब अगर हम बछड़े की पॉपुलेशन की बात करें या कैटल पॉपुलेशन की बात करें तो हमने स्टैटिस्टिक्स ऑलरेडी समझी। कुछ क्रॉस ब्रीड्स हम लेते हैं, जैसे हर्शी है, स्विस ब्रीड है, तो ये आ, सारी बाहर की ब्रीड्स हैं जो हम क्रॉस ब्रीडिंग के लिए लेते हैं। हमारी जो देसी नस्ल है वो क्यों अच्छी है? क्योंकि वो ज़्यादा से ज़्यादा हीट को टॉलरेट कर सकती है, बीमारियों के प्रति उनमें प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा है, उनकी मेंटेनेंस कॉस्ट कम है और उनका फीड कन्वर्जन एफिशिएंसी जो है वो बहुत अत्यधिक है। इसलिए हम अपनी नेटिव जो नस्ल है उसको ही प्रेफर करते हैं। जब हम मिल्क प्रोडक्शन को बढ़ाने की बात करते हैं तो हम दो चीज़ों पे ध्यान देते हैं, एक तो एवरेज मिल्क प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना और एक production per lactation of cow को बढ़ाने की हम बात करते हैं। इसी के तहत 1965 में नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना हुई थी और उसके बाद ऑपरेशन फ्लड्स प्रोग्राम लाया गया था जो तीन फेज़ में आया था। पहले फेज़ में ये मुख्यतः चार मेट्रोपॉलिटन्स में था, दूसरे फेज़ में जो ग्रामीण कोऑपरेटिव्स हैं वो इससे आके जुड़े थे और तीसरे फेज़ में इसका मुख्य उद्देश्य प्रोडक्शन, मिल्क प्रोडक्शन को बढ़ाना है और नए से नए जो कोऑपरेटिव्स हैं उनको इस चेन में लाने की बात की गई थी। अगर हम डेयरी डेवलपमेंट सेक्टर में देखें तो कुछ बहुत बड़े चैलेंजेस हैं। पहला तो उसकी सीमन क्वालिटी को लेके, जेनेटिक म्यूलिंग को लेके, तो जो ब्रीड है उसमें जेनेटिक्स का एक बहुत बड़ा रोल है, इसलिए जेनेटिक्स और ब्रीडिंग डिवीज़न आपका एनडीआरआई का करनाल में स्थापित है जो इस चीज़ को देखता है। फिर ज़्यादा से ज़्यादा बुल मदर फार्म्स एस्टेब्लिश करना ताकि ज़्यादा अच्छा जर्म प्लाज्म आ सके 2022 तक, जो हमारा टारगेट है। इसके अलावा राष्ट्रीय गोकुल मिशन, आपका national mission on bovine productivity, ये कुछ मिशंस हैं जो हमारे दुग्ध उत्पाद के सेक्शन में या डेयरी प्रोडक्शन में कारगर हैं। इसी की तरह हमने नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की स्थापना की आनंद में, जिसमें नेशनल डेयरी प्लान आया दो फेज़ में, फेज़ वन और टू, और बहुत सारी टेक्निक्स आई जैसे एम ओ ई टी टेक्निक जिसको हम multiple ovulation and embryo transfer कहते हैं, जिससे एनुअल जेनेटिक्स जो है वो बेहतरीन हो सकती है और मिल्क प्रोडक्शन बढ़ सकता है। फिर आपका H D D N A based chips आई जीनोमिक सिलेक्शन के लिए, मुख्यतः साहिवाल और गिर वेराइटी के लिए। इसी तरीके से जो चारा है वो मुख्यतः बरसीम और ओट का आया जो रबी सीज़न में होता है, वो हरियाणा गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया है उसको बढ़ाने के लिए। कई सारे मेटाबॉलिक डिजीज़ेस भी जानवरों में पाए गए हैं, उनको रोकने की बात की जा रही है। फिर आपके live stock health and disease control की बात की गई है, जिसके चार कंपोनेंट हैं। एक तो प्रोफेशनल एफिशिएंसी को बढ़ाना, फुट एंड माउथ डिजीज़ को कंट्रोल करना, रिंडर पेस्ट को चेक करना और स्टेट के साथ एसोसिएट करके जो एनिमल डिजीज़ है उसको रोकने की कोशिश करना। अगला है कि अगर हम कैटल प्रोडक्शन की बात करते हैं तो उसमें व्यक्ति का क्या फ़ायदा हो सकता है या किसान का क्या फ़ायदा हो सकता है। तो पहले तो हम ए टू ब्रांड मिल्क की बात करते हैं। तो ए टू ब्रांड मिल्क में हम ज़्यादा से ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन या कंजम्पशन बढ़ा सकते हैं। और अगला आता है आपका ब्लू रेवोल्यूशन या नील क्रांति। नील क्रांति जो है मुख्यतः फ़िश के प्रोडक्शन को बढ़ाने की बात कहती है। जैसा कि हमने कहा पिछले 60 सालों में लगभग 11 गुना हमारा मत्स्य पालन बढ़ा है और इसका मुख्य उद्देश्य काफ़ी सारा जो है वो टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है। Nano technology, biological biotechnological intervention और मैरीकल्चर जो है इसका प्रमुख योगदान देता है इसमें। फिर सोनार और जीपीएस और इको साउंडर से हमने ओशन टोपोग्राफी का पता लगाया है, जिससे हम पोटेंशियल फिशिंग एरियाज डिस्कवर कर सकते हैं। इसको पता लगाने के लिए हमने रेडार अल्टीमीटर का काम आ, को काम में लिया, जिससे हम लहर की हाइट को नाप सकते हैं। सिंथेटिक अपर्चर रेडार जिससे हम वेव की लंबाई को नाप सकते हैं। वेदर रिपोर्ट जिससे हम सालाना वेदर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं और हम सी सरफेस टेम्परेचर के बेसिस पे ये निकाल सकते हैं कि सबसे अच्छे फिशिंग ग्राउंड्स कौन से हैं और फिर उस हिसाब से हम फिशिंग एक्टिविटीज़ प्लान कर सकते हैं। तो फिशरी डेवलपमेंट में जीआईएस और जीपीएस का बहुत बड़ा योगदान है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसके अलावा इंजीनियरिंग के द्वारा जिसमें हम mechanised, non mechanised, motorised, non motorised vehicles या वेसल्स की बात करते हैं। एक नई पॉलिसी आई है जिसको हमने बोला है new policy on fishery, new national policy on marine fishery, जो कि आपके नेशनल फिशरीज डेवलपमेंट बोर्ड द्वारा आई है। और इसका कुछ मुख्य उद्देश्य है फ्लीट की साइज़ को मैक्सिमाइज करना, चिप बेस्ड सिस्टम लाना जिसके द्वारा हर फिशरमैन को एक रजिस्ट्रेशन कार्ड दिया जाएगा, लेजिस्लेटिव सपोर्ट प्रोवाइड करना और ज़्यादा से ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन करना, सेलेक्टिव ब्रीडिंग लाना। तो ये कुछ डेवलपमेंट्स आपके फिशिंग में हुए। अगला है ऑर्गेनिक फार्मिंग। ऑर्गेनिक फार्मिंग में international federation of organic agricultural movements जो है वो विश्व भर में ऑर्गेनिक फार्मिंग के रूल्स को रेगुलेट करता है। ऑर्गेनिक फार्मिंग को हम इन फॉलोइंग एरियाज़ में डिवाइड कर सकते हैं, जैसे बायोलॉजिकल फार्मिंग, नेचर फार्मिंग। इसका मुख्य उद्देश्य ये होता है बिना केमिकल के यूज़ के ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करना, न्यूट्रिशियस वैल्यू को बनाए रखना। पर इन सब के चलते कुछ डिसएडवांटेज है, जैसे इसकी शेल्फ लाइफ कम होती है, ये कम समय तक रह सकती हैं क्रॉप्स, इनकी कॉस्ट, प्रोडक्शन कॉस्ट ज़्यादा होती है, मार्केट में जो फाइनल कॉस्ट आती है वो ज़्यादा होती है, पेस्ट मैनेजमेंट थोड़ा चैलेंजिंग है, तो पेस्ट को किस तरीके से मैनेज करना है ऑर्गेनिक क्रॉप्स में, उसके लिए पोस्ट हार्वेस्ट प्रोसेसिंग की भी अच्छी ज़रूरत है। फिर नाइट्रेट लीचिंग जो है वो लो ऑर्गेनिक सिस्टम में काम करती है और ग्राउंड वाटर पोल्यूशन को रोकती है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमने इसमें बात की है। पर जब हम ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात करते हैं तो निश्चित तौर पे कई सारे एनवायरमेंटल बेनिफिट तो हैं ही, क्योंकि हम सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स और सिंथेटिक सिंथेटिक पेस्टिसाइड्स नहीं काम में ले रहे हैं। इकोनॉमिक या आर्थिक फ़ायदे भी हैं, सोशल एडवांटेज है क्योंकि उसमें बहुत सारे फार्मर्स आपस में जुड़ते हैं, एम्प्लॉयमेंट बढ़ता है, एजुकेशन और हेल्थ स्टैंडर्ड्स बढ़ते हैं, और हेल्थ तो डेफिनेटली इम्प्रूव होगी ही क्योंकि आप सिंथेटिक चीज़ें काम में नहीं ले रहे हैं। तो इसको ध्यान में रखते हुए गंगटोक में national organic farming research institute की स्थापना की गई। सिक्किम जो है वो भारत का पहला ऑर्गेनिक स्टेट भी है। फिर गाजियाबाद में आपका national centre for organic farming स्थापित हुआ, जिसके छः अलग अलग रीजनल ब्रांचेस हैं। अगर हम बेनिफिट्स की बात करें तो कई सारे डायरेक्ट बेनिफिट्स हैं, कुछ इनडायरेक्ट बेनिफिट्स हैं जो ऑर्गेनिक फार्मिंग के देखे गए हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं। अब हम बात करते हैं मधुमक्खी पालन की। मधुमक्खी पालन को लेके हमने स्वीट रेवोल्यूशन की बात की है। स्वीट रेवोल्यूशन का मतलब ये होता है कि शहद के प्रोडक्शन को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना। तो मतलब ये जो हनी बी प्रोडक्शन है या मधुमक्खी पालन है, इसमें हम तीन चीज़ें मुख्यतः देखते हैं। पहला तो शहद के प्रोडक्शन को बढ़ाना, दूसरा जो बी वैक्स मोम निकलता है उसके प्रोडक्शन को बढ़ाना, और क्रॉप्स के पॉलिनेशन को बढ़ावा देना। तो ये तीन इसके प्रमुख उद्देश्य हैं। ये टेक्नोलॉजी सात हज़ार वर्ष पूर्व भी थी और आज भी हम इसमें काम में ले रहे हैं। साठ उन्नीस सौ साठ के आसपास यूरोपियन हनी बी इंट्रोड्यूस हुई थी भारत में और तब से वो काफ़ी सारे एरिया में सक्सेसफुली एस्टैब्लिश्ड है। अलग अलग प्रकार की हनी बीज हैं जो भारत में मिलती हैं, उनके कॉमन नेम और साइंटिफिक नेम दिए हुए हैं। इसके अलावा कुछ पौधे जहाँ से जो नेक्टर का मुख्य सोर्स है, कुछ पौधे जो पोलन्स का मुख्य सोर्स है और कुछ पौधे जो पोलन्स और नेक्टर दोनों का मुख्य सोर्स है। ये आपके जो एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत ही काम की लिस्ट है, इसको ध्यान दी, इस पे ध्यान दीजिएगा। फिर बी कीपिंग का जैसा कि हमने कहा मुख्य उद्देश्य क्या है, पॉलिनेशन को बढ़ाना, क्रॉप प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना, ज़्यादा से ज़्यादा हनी प्रोडक्शन करना। सरकार की कई सारी स्कीम्स आई हैं, जैसे all India coordinated research project आया है हनी बी रिसर्च के लिए। फिर खादी और विलेज इंडस्ट्रीज़ के योगदान से इसको आगे बढ़ाया जा रहा है। इंटीग्रेटेड बी डेवलपमेंट सेंटर्स लाए जा रहे हैं दो अलग अलग फेज़ में, जो कि प्रोडक्टिविटी बढ़ाने पे फोकस करते हैं। और सेरीकल्चर के प्रोडक्शन को अब हम बात करते हैं, या सिल्क प्रोडक्शन की हम बात करते हैं। तो सिल्क जो है वो सिल्कवर्म से आता है जो कि मलबरी के पौधों पर होता है। तो भारत में सबसे बड़ा चैलेंज तो यही है कि ये जो पौधे हैं इनके क्रॉप फेलियर का इशू है, फिर पेस्ट मैनेजमेंट का इशू है, काफ़ी सारी बीमारियां इन पे फैल जाती हैं। अगर एक्सपोर्ट के क्षेत्र में देखें तो सिल्क के एक्सपोर्ट में धीरे धीरे कमी आई है। उसका कारण पहला तो ये है कि ब्लेंडेड सिल्क या आर्टिफिशियल सिल्क के साथ कंपटीशन है। दूसरा जो यूरोपियन और अमेरिकी देश हैं उनमें जो ट्रेंड है वो बदल गया है, इसकी कॉस्ट सिंथेटिक उससे ज़्यादा आ जाती है। तो ये कुछ इश्यूज़ हैं, पर इसके बावजूद भी हम कहते हैं कि भारत में लगभग 60 lakh man days of employment मिलता है सिर्फ सेरिकल्चर की एक्टिविटी से। सिल्क को क्वीन ऑफ टेक्सटाइल भी कहा जाता है। इसके कुछ प्रमुख फ़ायदे हैं, इसमें एम्प्लॉयमेंट रेट बहुत ज़्यादा है, इन्वेस्टमेंट बहुत कम है और जो प्राइस मिलती है बाद में वो बहुत बेहतर है। तो भारत में कुछ क्षेत्र हैं जो मलबरी क्षेत्र हैं और कुछ क्षेत्र जहाँ पे नॉन मलबरी सिल्क मिलती है। तो मलबरी सिल्क आपकी मुख्यतः कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, जम्मू कश्मीर और वेस्ट बंगाल में मिलती है, जबकि नॉन मल, नॉन मलबरी सिल्क आपकी झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और उत्तर पूर्व के राज्यों में मिलती है। पांच प्रमुख कॉमर्शियल सिल्क की वैरायटी है जिसमें हमने बोला है mulberry, tropical tussar, oak tussar, eri और मूंगा है। तो ये कुछ सिल्क प्रोडक्शन के बारे में इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। फिर हर साल सिल्क प्रोडक्शन का डेटा सेंट्रल सिल्क बोर्ड देता है। सेंट्रल सिल्क बोर्ड जो है 1948 में इस्टेब्लिश हुआ था, जिसके हेडक्वार्टर्स बैंगलोर में है और ये चार अलग अलग चीज़ों पर काम करता है, जिसमें रिसर्च और development, coordination of activity, quality certification और सीड ऑर्गेनाइजेशन की बात की है हमने। फिर ऑपरेशन ग्रीन्स की हमने ऑलरेडी बात की। कुछ सारी तकलीफ़ें हैं जो कृषि से जुड़े हुए सेक्टर्स के साथ हम देखते हैं, जैसे किसान पढ़े लिखे नहीं है, फाइनेंस का इशू है, मनी लेंडर्स जो हैं वो किसान से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट पे आ, काम करवाते हैं। फिर जो लैंड होल्डिंग्स हैं वो समय के साथ धीरे धीरे छोटी होती जा रही हैं। जो टेक्नोलॉजी की लागत है वो बहुत ज़्यादा है, मैकेनाइजेशन पूरा नहीं हो पा रहा है और पोस्ट हार्वेस्ट स्टोरेज एक बहुत बड़ा इशू है। अगर हम प्रोडक्शन बढ़ा भी देते हैं और उसको एक साल तक अगर प्रिजर्व नहीं कर पाते फॉर एग्जांपल, तो वो तो नेट क्रॉप लॉस हो गया। तो उस चीज़ को फोकस में रखना बहुत बहुत ज़रूरी है। तो कई सारे सॉल्यूशंस प्रपोज किए गए हैं। पहला तो जो है किसानों में साक्षरता के स्तर को बढ़ाने की बात की जा रही है। फिर जो छोटे छोटे ज़मीन के टुकड़े हैं उनको एक साथ लाने की बात की जा रही है, जैसे चकबंदी जो कि आपके पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में की गई। जो कैप कैपिटल कम है मार्केट में उसको बढ़ाने की बात की जा रही है, तो किसान क्रेडिट कार्ड्स दिए जा रहे हैं, कई सारी इंटरनल असिस्टेंस स्कीम्स आ रही हैं। फिर सीड्स की क्वालिटी को बढ़ाने की बात की जा रही है। टीवी पे डीडी किसान का एक चैनल चालू हुआ है, 24/7 जो है आपका किसान कॉल सेंटर शुरू हुआ है। बहुत सारे कृषि मेले आयोजित किए जा रहे हैं किसानों को अवेयरनेस देने के लिए।
अगर हम किसानों की सुसाइड की बात करें तो वो मुख्यतः दो इश्यूज़ के आसपास होता है, एक तो लोन वेवर और दूसरा जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस को बढ़ाने के लिए। तो ये दोनों भी वो मुख्य चीज़ें हैं जिनमें हमें ध्यान रखना होगा। भारत में एक India emergence campaign through village emergence की बात की गई है, जिसमें ये कहा गया है हमें पंचायती राज सिस्टम को और सुदृढ़ बनाना पड़ेगा और लोगों के जो ग्रामीण क्षेत्र है उसमें विकास के अवसर को बढ़ाना पड़ेगा। तो उसके लिए एक फोर पॉइंट एक्शन प्रोग्राम आया है, जिसमें हमने बोला कि ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी सैलरी मिलनी चाहिए, प्रोडक्शन बढ़ना चाहिए, लैंड पॉलिसी या लैंड रिफॉर्म्स आने चाहिए और कैपिटल सपोर्ट बढ़ना चाहिए। इसी के बाद हमने ऑपरेशन ग्रीन्स की जो स्टेप्स हैं उनकी बात की, जिसमें हमने बोला कि ई नाम स्थापित होगा जहाँ पर एक पूरा इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चरल मार्केट की स्थापना होगी। ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट को हम बढ़ा सकते हैं। गोवर्धन स्कीम, जैसा कि हमने बात की थी कि कंपोस्ट को काम में लेते हैं फर्टिलाइज़र प्रोडक्शन के लिए या बायो सीएनजी प्रोडक्शन के लिए, तो उसको बढ़ाना है। तो काउडंग को हम मैन्योर की तरह काम में लेंगे। जैसा कि हमने पहले कहा था, लगभग भारत में 300 मिलियन कैटल की पॉपुलेशन है, जिसमें से 70% जो है ग्रामीण क्षेत्रों में है, जो कि लगभग 9 से 15 किलो काउडंग प्रतिदिन प्रोड्यूस कर रहे हैं। इसी तरीके से जो केंचुआ है उसकी उस उसको काम में लेके हम वर्मी कंपोस्टिंग कर सकते हैं। जो उनका एक्सक्रीटा होता है, जो वेस्ट होता है, उसको ब्लैक गोल्ड कहा जाता है और ऐसा कहा जाता है वर्मी कंपोस्टिंग में लगभग पाँच गुना ज़्यादा नाइट्रोजन, सात गुना ज़्यादा पोटाश और डेढ़ गुना ज़्यादा कैल्शियम अवेलेबल हो सकता है टॉप सॉइल को बिना वर्मी कंपोस्टिंग कम, वर्मी कंपोस्टिंग के बाद। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ हुई। फिर बायोगैस में जैसा कि हमने बोला मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड मेन कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, तो उसको अगर हम काम में ले लें तो हम ग्रीन हाउस गैस जो बन रही है उसको कम कर सकते हैं। तो बायोस्लरी की हमने बात की। इसी के चलते ग्राम विकास ट्रस्ट द्वारा गोबर बैंक का इनिशिएटिव शुरू किया गया था गुजरात के सूरत क्षेत्र में। फिर बहुत सारे बायोस्लरी के प्रोजेक्ट्स आए जिसमें हमने बोला कि एनिमल डंग को हम अच्छे मैन्योर में बदलेंगे, उसमें एनिमल यूरिन भी मिक्स कर दिया जाएगा और नाइट्रोजन स्लरी में ऐड कर दिया जाएगा, तो उसकी वजह से जो कंपोस्ट बनने का प्रोसेस है वो ज़्यादा फास्ट हो सकता है और मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो दोनों ही प्लांट के लिए असेंशियल है उनको हम बढ़ा सकते हैं। हॉर्टिकल्चर की अगर हम बात करते हैं तो हमने ऑलरेडी बात की कि कौन-कौन सी क्रॉप्स और वेजिटेबल्स में भारत अच्छा कर रहा है। कुछ नई पॉलिसीज़ आई हैं, जैसे आपका नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन 2005 और 6 में आया था, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है जिसमें हॉर्टिकल्चर को बढ़ाने की बात की गई है। पिछले साल आपका डेयरी प्रोसेसिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड आया था जो कि नाबार्ड की सहायता से इस्टेब्लिश किया गया था। फिर आपका प्रधानमंत्री कृषि संपदा योजना है जो कि इंटीग्रेटेड कोल्ड चेन और वैल्यू एडिशन इंफ्रास्ट्रक्चर देता है। जैसा कि हमने कहा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्रॉप के आने के बाद उसका पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट जो कि कोल्ड चेन के द्वारा हो सकता है या वैल्यू एडिशन के द्वारा हो सकता है, इंपॉर्टेंट है। और इसमें बहुत सारे इंटीग्रेटेड कोल्ड चेन प्रोजेक्ट्स की स्थापना हुई। चार नए मेगा फूड पार्क्स की स्थापना की जा रही है और उनतीस कोल्ड चेन प्रोजेक्ट्स की स्थापना की जा रही है। फिर आपके हम बात करते हैं क्रॉप प्रोडक्शन पैकेजेस की, जिसमें चमन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, coordinated horticulture assessment and management using geo informatics, मतलब जियो इन्फॉर्मेटिक्स या सैटेलाइट और रिमोट सेंसिंग की सहायता से हम वो सारे क्षेत्र पता कर सकते हैं जहाँ पर सबसे अच्छी हॉर्टिकल्चर फसल उग सकती है। और सात अलग अलग क्रॉप्स को एक सौ पिचासी डिस्ट्रिक्ट में किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा उस पर काम किया गया है। फिर इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट किया गया है दिल्ली के Mahalanobis national crop forecast centre द्वारा और ये मार्च तक कंप्लीट होने की प्रोबेबिलिटी है। अगर हम भारत भर में देखें तो सबसे अच्छी सब्जियां हम कहते हैं करनाल हरियाणा में, फिर आम का प्रोडक्शन दापोली महाराष्ट्र में, खट्टे फलों का प्रोडक्शन नागपुर में और अनार का प्रोडक्शन राजस्थान में बस्सी में। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जगह हैं जो आपको ध्यान में रखनी होंगी। फिर अगर हम प्रायोरिटीज़ की बात करते हैं तो हम क्या-क्या चीज़ों पर ध्यान देंगे हॉर्टिकल्चर के लिए कि हम क्वालिटी अच्छी रखें, ज़्यादा डेंसिटी करें प्लांटिंग की। फिर स्पेन जो है वो एक लीडिंग प्रोटेक्टेड कल्टीवेटर है जहाँ पर लगभग साठ हज़ार हेक्टेयर की ज़मीन जो है पॉली हाउसेज और ग्रीन हाउसेज के अंडर में है। फिर आपका Indo Israel centre for excellence in vegetables स्थापित किया गया है करनाल के पास में, जो कि वापस एक इम्पॉर्टेंट माइलस्टोन है। ई नाम की हमने ऑलरेडी बात की थी। फिर सेंसर बेस्ड इरिगेशन नेटवर्क, जिसमें हमने ये कहा कि जितनी ज़रूरत है उतनी सिंचाई की जाएगी, तो सेंसर बेस्ड इरिगेशन सिस्टम्स की हमने बात की, जिसमें हमने टेक्नोलॉजी को काम में लेने की बात की है। किसान नॉलेज मैनेजमेंट सिस्टम्स की हमने स्थापना की है। फ्लोरिकल्चर को अगर हम देखें तो विश्व भर में जो नीदरलैंड्स और जर्मनी है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टर हैं फ्लावर के। और इसके अलावा भारत में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन आपका कर्नाटका में होता है। भारत में एक बॉडी है जिसको एपडा कहते हैं, agriculture and processed food products export authority, जो कि फ्लावर को एक्सपोर्ट प्रमोशन को देखती है। अब फ्लावर्स को हम क्यों काम में लेते हैं? मुख्यतः इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की वजह से, तो परफ्यूम इंडस्ट्री में फॉरेन एक्सचेंज की तरह, कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ की तरह। और इम्पोर्ट की अगर हम बात करें तो इसराइल जो है वो सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर है, सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है फ्लावर्स का। और बहुत सारी मॉडर्न टेक्निक्स जैसे drip irrigation, liquid pesticide, glass house, ये सब काम में लेके इसराइल प्रोडक्शन कर रहा है, जो कि भारत भी फ्यूचर में कर सकता है। इसी में हमने integrated development of commercial floriculture की बात की, जिसमें हमने फ्लोरिकल्चर के प्रपोर्शन को बढ़ाने की बात की है। इसी केस स्टडी को ध्यान में रखते हुए कि कृषि के क्षेत्र में क्या-क्या नई तकनीकें काम में आई हैं, वो एक एक्सपेरिमेंट रिथनो रिथनोस्थाम फाउंडेशन का किया गया है। तो इसमें तीन एफर्ट्स किए गए हैं, ऋतुनेस्ताम, पशु नेस्ताम और प्रकृति नेस्ताम। ऋतुनेस्ताम मतलब कि हम फसल को किस तरीके से मैनेज करेंगे, पशु मतलब एनिमल और प्रकृति मतलब ऑर्गेनिक फार्मिंग। तो इन तीनों चीज़ों पर इसमें बल दिया गया है। इसके अलावा कई सारे एफर्ट्स और किए गए हैं, जैसे लिविंग ग्रीन्स स्टार्टअप है जयपुर का, आई खेती है मुंबई की, खेतीफाई है दिल्ली का। तो ये अलग-अलग स्टार्टअप्स हैं जो कृषि में बढ़ावा देने की बात करते हैं अलग अलग जगहों पर। अगला है वैक्सीनेशन। प्रधानमंत्री ने इंटेंसिफाइड मिशन फॉर इंद्रधनुष चालू किया है, जो सेलेक्टेड डिस्ट्रिक्ट्स जहाँ पर सबसे पुअर परफॉर्मेंस है या सबसे कम ग्रोथ देखी गई है उनको फोकस करते हैं। भारत में यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम 1985 में शुरू किया गया था। सात वैक्सीनेशंस को हमने कवर किया, बाद में रोटा वायरस 2016 में जोड़ा गया और उसके बाद हाल ही में आपका मीजल्स रुबेला वायरस जोड़ा गया, जिसको हम एमआर वैक्सीन भी कहते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वैक्सीन्स जोड़े गए। पोलियो जो अभी तक ओरल ड्रॉप्स की तरह था, 2015-16 से हमने उसका इनएक्टिवेटेड वर्जन भी भारत में रिलीज़ किया है। इसी तरीके से हम बोलते हैं कि भारत में जो अंडर फाइव पाँच वर्ष से कम आयु की मृत्यु दर है वो हर हज़ार में से 43 है। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट हर हज़ार में से थर्टी फोर है और नियोनेटल मतलब एक वर्ष से भी कम की मोर्टेलिटी रेट जो है वो हर हज़ार में से 25 है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखने की बात की जा रही है। फिर हमने देखा कि कुछ क्षेत्रों में जैसे 2015 में टारगेट था मैटरनल और नियोनेटल टिटनस एलिमिनेशन का, जो कि हमने दिसंबर की जगह अप्रैल के माह में ही पूरा कर दिया। तो निश्चित तौर पे हम इसमें काफ़ी डेवलपमेंट्स कर रहे हैं। जो नेशनल हेल्थ पॉलिसी आई है उसमें ये कहा गया है कि जीडीपी का लगभग ढाई प्रतिशत हिस्सा या कंट्रीब्यूशन जो है स्वास्थ्य के सेक्टर में जाएगा। नील क्रांति की हमने ऑलरेडी बात की कि किस तरीके से नेशनल फिशरीज एक्शन प्लान 2020 आया है, जो अगले पाँच वर्ष तक कार्यरत रहेगा। और स्वच्छ शक्ति 2018 जो है वो इंटरनेशनल वुमेंस डे पर सेलिब्रेट किया गया था। तो ये कुछ दूसरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जो इस मैगजीन में कवर्ड थी। आने वाले महीने में हम योजना और कुरुक्षेत्र के और भी एडिशंस लेके आएंगे, तो आप ज़रूर से सब्सक्राइब करिए। कुछ भी क्वेश्चंस हैं तो आप नीचे कमेंट में ज़रूर डाल सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।